धनबाद- गया रेलखंड पर शनिवार दोपहर बाद एक बड़ा हादसा हो गया। पुरुषोत्तम एक्सप्रेस पर ओवरहेड तार का पेंटो टूटकर गिर गया। इससे दो यात्री घायल हो गए हैं। ठीक इसी समय आइसोलेटर गिरकर बगल में ओवरहेड लाइन का काम कर रहे एक मजदूर पर गिर गया। आइसोलेटर मजदूर के माथे पर गिरा। सूचना के अनुसार इससे मजदूर की मौत हो गई। हालांकि Railway ने अभी इसकी पुष्टि नहीं की है। पुरुषोत्तम एक्सप्रेस में सवार दो यात्री भी घायल हुए हैं। दरअसल ओवरहेड लाइन का काम परसाबाद में चल रहा था। इसी समय 130 किलोमीटर की रफ्तार से पुरुषोत्तम एक्सप्रेस गुजर कर रुकी और ये दुर्घटना हो गई। दो यात्री जो घायल हुए हैं उनमें से एक अभी कुछ बोलने की स्थिति में नहीं है। मजदूर का नाम छवि शेख बताया गया है। उसकी उम्र लगभग 26 साल थी। वो मुर्शिदाबाद का रहने वाला था। एक घायल यात्री का नाम संजय माझी, उम्र लगभग 24 साल है। दूसरे घायल यात्री की हालत गंभीर है। वो कुछ भी बताने की स्थिति में नहीं है। इस घटना के बाद तो रेल अधिकारियों के हाथ पांव फूलने लगे हैं। भागे भागे अधिकारियों की टीम घटनास्थल पर पहुंची। अप और डाउन लाइन की बिजली काट दी गई। ट्रेनें जहां तहां खड़ी कर दी गई है। दुरंतो एक्सप्रेस को कोडरमा में खड़ा करने की सूचना है। इसके कुछ महीने पहले निश्चितपुर स्टेशन पर भी इसी तरह का हादसा हुआ था। इसमें दो या तीन मजदूर जल मरे थे। ओवरहेड लाइन के तार को खींचा जा रहा था कि दुर्घटना हुई थी, फिर ये दुर्घटना हो गई। सवाल उठता है, क्या Railway ओवरहेड लाइन खींचने का काम कर Railway ठेकेदारों को देने के बाद निश्चिंत हो जाता है? कामों का कभी निरीक्षण नहीं किया जाता है। ठेकेदार किस ढंग से काम कर रहे हैं, सुरक्षा के क्या उनके पास इंतजाम है, इसकी कभी कोई जांच नहीं होती है। ये तो Railway के क्रियाकलापों पर भी सवालिया निशान है। धनबाद से ब्यूरो रिपोर्ट।